मध्याह्न भोजन मिलता है?
जी।
क्या मध्याह्न भोजन में क्या क्या मिलता है खाने के लिए? इसको क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, क्या लगाई है ये, क्या नाम है आपका?
हम्म।
ये गांव गली का क्या विकास की स्थिति है और
रितु।
विकास तो देखिए रहे हैं यहाँ का हाल बेहाल जो सड़क है।
गोंडवाना गणतंत्र पार्टी प्रतापपुर_विधानसभा में सर बहुत जोर तोड़ से काम कर रही है, घर घर में जाकर के अपनी बहुमत बना रही है और ये तय है कि 2023 में अपना यहाँ का विधानसभा से निकाल।
कौन विधायक हो? चार सालों में कांग्रेस की सरकार ने यहाँ कितना विकास किया और कितना काम किया इस ग्राम पंचायत?
इस ग्राम पंचायत के अंदर मतलब एक भी मतलब कि विकास नहीं हुआ है। देखिए क्या विकास नहीं हुआ है यहाँ, पता नहीं चलता कि यहाँ।
पढ़ने लिखने लायक बारहवीं करके कॉलेज करके जब नांगर जोतना पड़ता है, कोई नौकरी का कोई संभव नहीं, जो कि लग रहा था तो देखो कि दूसरे कोई को बेच दिया नौकरी। कौन बेचा है मैं इसको बता दूंगा, टीएस ने बेच दिया, जबकि मेरे बेटा को लग गया था नौकरी।
दादा तैं तो काफी पुराना बहुत बुजुर्ग हस है ना, और बहुत दिन दुनिया ला देखे हस। मैं जानना चाहता हूँ अभी जो सरकार चार साल में कांग्रेस कर है, भूपेश बघेल मुख्यमंत्री हैं, पता है ना कौन है मुख्यमंत्री?
हाँ हाँ। नहीं है पता, लेकिन तो भाई थोड़ा सा आवाज में हाँ हो जाता है
<laughs> अच्छा मालूम है। हाँ, तो ये जो चार साल में यहाँ सरकार कितना मदद करी से, कितना काम करी से?
भाई। अब
वोट का के देथा, गोंडवाना गणतंत्र ला देथा कि कांग्रेस ला देथा कि बीजेपी ला?
अभी नहीं पता नहीं है बाबा।
<laughs> ये ला नहीं बताता। <laughs> बहुत बहुत चालू है दादाजी, बताना नहीं चाह रहे हैं कि किसको वोट दिए।
पहली से आठवीं तक वो दाल भात चूर गया, हमारा पढ़ाई पुर गया। ये सिस्टम सरकार ने निकाली है।
अच्छा, यहाँ पर चाहे बीजेपी हो या कांग्रेस हो, परिवर्तन की मांग कर रहे हैं कि विधायकों की परिवर्तन होनी चाहिए।
जी जी।
यहाँ भी भेड़िया में भी वही हाल है, वो चाहते हैं कि चाह रहे हैं कि जो चल रहा है वो चलता रहे।
नहीं, परिवर्तन तो होना चाहिए और परिवर्तन अगर नहीं होता है।
नमस्कार, दिलेश देवांगन नाम है मेरा और आप सभी का DD YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। इस वक्त मैं हूँ ये वीएसएम प्राथमिक शाला भेड़िया के इस कैंपस में, और वीएसएम का फुल फॉर्म मैं बता दूं, वनवासी सेवा मंडल, जो यहाँ पर विद्यालय संचालित हो रहा है इस नाम से, प्राथमिक शाला है। और आज मकर संक्रांति है। मकर संक्रांति पर जो भेड़िया के जो लोग हैं, जिसमें बच्चे हैं, नौजवान हैं और कुछ बुजुर्ग हैं, ये सब यहाँ पर एक मस्ती कर रहे थे, नृत्य कर रहे थे और आदिवासी नृत्य देखने को मिला, बहुत ही अच्छा लग रहा था। मैंने सोचा कि क्यों ना इन भाइयों से, बहनों से और बच्चियों से बात की जाए और जाना जाए कि आज मकर संक्रांति जो मनाया जा रहा है किस रूप में मनाया जा रहा है। तो सबसे पहले बच्चों से ही शुरुआत करते हैं, क्योंकि बच्चों का जो स्नेह होता है। मत डरिए, मत डरिए, मत डरिए, खुल करके बोलो, मत डरो, मत, क्यों डर रहे हो? क्या नाम है बेटा, नाम बता दो।
सपना।
सपना। पापा का नाम?
राजकुमार
राजकुमार।
कौन सी कक्षा में पढ़ते हो बेटा?
अच्छा अच्छा, वहाँ ये स्कूल का नाम मालूम है आपको? स्कूल का नाम बता दीजिए। नहीं मालूम है। अच्छा, यहाँ स्कूल में जब पढ़ने आती हो क्या क्या मिलता है स्कूल में? हाँ बता दो, क्या क्या मिलता है? पढ़ने आती हो ना? हाँ, क्या क्या मिलता है? मत डरो ना बेटा, भैया मान लो मुझे, भैया से बात कर रही हो ना, बताओ।
बता देना, यह बता
मध्यान्ह भोजन मिलता है?
जी।
क्या मध्यान्ह भोजन में क्या क्या मिलता है खाने के लिए? <laughs> अच्छा आप बोलो, आप बोलो बेटा, इधर आओ बेटा, इधर इधर इधर। ये ये जो लगाई है इसको क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं?
हम्म।
क्या लगाई है ये? <laughs> क्या बोलते हैं बताइए? हा? क्या नाम है आपका?
रितु।
रितु। तो रितु कौन सी क्लास में पढ़ती हो बेटा?
दूसरी।
कौन कौन गुरुजी हैं? टीचर, शिक्षक, नाम याद है? क्या नाम है आपका?
मायावती मरावी।
मायावती कौन सी क्लास में पढ़ती हो?
दसवीं।
कहाँ स्कूल कहाँ है?
Jai Gondwana land public school Bhediya.
Jai Gondwana land public school Bhediya. अच्छा, तो वहाँ वो प्राइवेट स्कूल है या फिर सरकारी?
प्राइवेट।
पढ़ाई वहाँ कैसी होती है?
अच्छी होती है।
कितने टीचर हैं?
दस।
और इनमें से कुछ आप आप क्या नाम है दीदी आपका? क्या करती हैं?
प्रभावती सरुता।
क्या करती हैं दीदी आप?
मैं इस सीआरपी हूँ समूह की।
अच्छा, समूह चला रही हैं।
हाँ।
कौन सा समूह चला रही हैं?
ये बिहान योजना नारेलियम।
अच्छा अच्छा, उसमें क्या होता है?
उसमें दीदी लोगों को इकट्ठा करके दस या पंद्रह लोगों को समूह बना के फिर उनको लिखने पढ़ने सिखा के फिर बचत करवाते हैं, महीना में पचास रुपया।
बात करते हैं, क्या नाम है भाई साहब? आप तो पूरा ड्रेस, आपका पोशाक ही अलग है। आइए थोड़ा चर्चा करते हैं आपसे। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम पड़ता है राजकुमार पोया।
राजकुमार पोया जी, ये पोशाक का क्या परिचय है?
इसका परिचय बता दूंगा सर, मैं गोंडवाना गणतंत्र पार्टी का संभागीय सचिव हूँ।
अच्छा, गोंडवाना गणतंत्र पार्टी का संभाग सचिव है, तो गोंडवाना गणतंत्र के बारे में संभाग स्तर को आप देख रहे हैं तो जाहिर है कि आपसे गोंडवाना गणतंत्र के बारे में सवाल तो किया जा सकता है।
जी। संभागीय सचिव। जी। जी।
लेकिन उससे पहले राजकुमार जी, मरकाम जी की स्मृति में आज ये नृत्य और ये सब तमाम कार्यक्रम जो चल रहा था, हम रास्ते से गुजर रहे थे, हमारी निगाहें आप पर पड़ी और देखे कि ये जो बच्चे बच्चियां हैं झूम रहे हैं, आप सब झूम रहे हैं, मज़ा आ गया देख करके। तो ये उनके बारे में ज़रा बताइए।
सर जी, ये गोंडवाना रत्न पेनवासी दादा हीरा सिंह मरकाम हैं, जिनको अट्ठासी शंभू नवासी शंभू से के रूप में जाना जाता है, क्योंकि इस धरती में अट्ठासी शंभू से हुआ, हुआ करते थे, आज नवासी शंभू से के रूप में जानते हैं, क्योंकि गोंडवाना रत्न पेनवासी दादा हीरा सिंह मरकाम ने अपनी नौकरी को छोड़ करके, जो सुप्रीम कोर्ट के वकील थे, एक केस में उनका बीस पच्चीस लाख रुपया मिलता था, उसको छोड़ करके और जो शिक्षक पद में थे उसको भी छोड़ करके इस समाज के, इस देश के खातिर वो कूद पड़े। ऐसे महामानव का आज हम लोग जन्मदिन मना रहे हैं, क्योंकि उनका कहना है कि जब तक समाज नहीं जागेगा तब तक उनका शिक, क्योंकि आज हम लोग के समाज में शिक्षा ही एक ऐसी धन है कि हम लोग अपनी सम भाई को बंटवारे में नहीं दे सकते। इसलिए दादा मरकाम ने कहा एक मुट्ठी चावल बचाओ और जो हमारे बाल बच्चे हैं उनको शिक्षा देने का काम कीजिए। गांव-गांव में एक मुट्ठी आंदोलन चलाए, जिससे हम लोग अपने बच्चों को 10 व्यक्ति गोद लेकर के इसको संचालित करते हैं और उसमें स्कूल चला रहे हैं।
गोंडवाना गणतंत्र पार्टी जब चुनाव के लिए मैदान पर उतरती है तो ये जो भेड़िया ग्राम पंचायत है यहाँ पर वोट बहुत पाती है, क्यों पाती है?
जी। जी।
क्यों, क्या वजह है कि गोंडवाना गणतंत्र यहाँ से लीड करती है? कितना वोट मिला था, आपको जानकारी है यहाँ से?
जी, क्योंकि सर गोंडवाना गणतंत्र पार्टी इसलिए यहाँ सबसे ज़्यादा बहुमत में आती है क्योंकि इस ग्राम पंचायत में वन अधिकार का दादा मरकाम ने दिल्ली में जाकर के जंतर मंतर मैदान में साढ़े चार लाख लोगों को दिल्ली में ले जाकर के 2006 में आंदोलन कराया, साढ़े सात सौ किलोमीटर दूर पैदल यात्रा ले जा करके, तब सुप्रीम कोर्ट ने पास किया और वन अधिकार का पुट्टा पूरे देश में मिला। तो यहाँ के कुछ सबसे अधिक लोगों को मिला, इसलिए यहाँ के लोगों सब लोग सोचे कि भाई हीरा सिंह ने हमारे जल जंगल जमीन और मान सम्मान स्वाभिमान के खातिर हम लोग का काम कर रहा है, इसलिए क्यों ना अगर उन्हीं के कहे अनुसार आदमी को हम लोग अगर अपनी बेटा और बेटियों को अगर विधायक का मंत्री बना लें तो हो सकता है हम लोग का काम अच्छा हो। आज का देखा जा रहा है शासन और सत्ता में कांग्रेस और बीजेपीओ ने हम लोग को विकास के नाम पर विनाश की ओर ले जाया जा रहा है।
कैसे कैसे आप ऐसा बोल रहे हैं?
आप देख लेते हैं सर, अभी तक कांग्रेस की शासन चल रही है, पचहत्तर साल उन्होंने शासन सत्ता चलाया, लेकिन आज तक रोड का हालत देख लीजिए, स्कूलों में आकर के देख लीजिए, स्कूल में है जहाँ छठवीं से लेकर के आठवीं तक स्कूल है वहाँ सिर्फ दो टीचर हैं, वहाँ का भी हालत बेहाल है। जहाँ वनवासी सेवा मंडल पहली से पाँचवीं तक का स्कूल है वहाँ सिर्फ एक मास्टर हैं। ऐसी स्थिति में हमारे रत्न दादा हीरा सिंह मरकाम ने सोचे कि हम लोग क्यों ना इस अपने ही स्वेच्छा अनुसार से अपना जो खाना खाते हैं उसी में से एक मुट्ठा बचा करके अपने बाल बच्चों को पढ़ाने का काम करें, ताकि अच्छा हम लोग पढ़ाएं तो ताकि हम लोग का बाल बच्चा अच्छा आगे बढ़ सके, इंजीनियर बन सके।
पढ़ाया जाए। अच्छा, अभी जी जी आपने कहा राजकुमार जी, ये जो विद्यालय पूर्व माध्यमिक शाला विद्यालय है जहाँ दो टीचरों की बात आप कर रहे हैं, सिर्फ दो टीचर हैं?
जी, दो टीचर हैं।
तो अच्छा, पहले चार थे, अब नहीं है।
पहले चार टीचर अब नहीं है।
तो ये इसकी शिकायत बीओ साहब से किए?
सर आज आज के कहीं भी जाइए, कहावत है कि चेपरासी से लेकर के प्रधानमंत्री तक तो उन लोग का आदमी है, गांव में किसी का तो बात सुनने वाला कोई नहीं है। क्योंकि जब चुनाव आता है तो हमारे गांव गरीब किसान मजदूरों को दारू और मुर्गा से तो जीत वोट लेकर के चल देते हैं। पाँच साल हमारे लोग भुगतते हैं उसी बात को, कौन आएगा सुनने, किसका सुनेंगे?
अच्छा अच्छा, ये यहाँ यहाँ बीओ साहब कभी आए क्या? यहाँ बीओ साहब कभी आकर के देखे?
आज तक कभी कोई आया ही नहीं, कोई नहीं आता है।
कोई अधिकारी यहाँ पर आकर के संज्ञान
रोड किनारे है, बनारस रोड है, आज तक कोई जांच करने नहीं आया।
ये बनारस रोड है। बिल्कुल बिल्कुल, आप देख सकते हैं ये सड़क जो है ये बनारस मार्ग है, उत्तर प्रदेश को जोड़ने वाला ये मुख्य सड़क है और इस सड़क के बहुत समीप भेड़िया का ये पूर्व माध्यमिक शाला विद्यालय है, जहां पर महज 2 टीचर हैं। तो शिक्षा विभाग को संज्ञान लेना चाहिए और बीओ साहब को आकर के देखना चाहिए और शिक्षकों की व्यवस्था करानी चाहिए, ये बोल रहे हैं यहाँ की जनता। हमारे बीच में एक दिव्यांग जी हमारे साथ हैं, क्या नाम है?
अमरजीत आयम।
अमरजीत भाई, क्या ये जो चला रहे हैं आप, इसको क्या बोलते हैं?
भाई इसको सीधा सीधा रिक्शा।
अच्छा, रिक्शा। तो ये रिक्शा आपको मिला है सरकार की तरफ से या फिर आपने खरीदा है?
खरीदा तो नहीं,
कैसे मिला ये?
मैं मेरे को दिक्कत हो रहा था चलने में। मैं कई जगह आवेदन उवेदन डाला, इसके आवेदन डाला हूँ। इसके बाद फिर ये कहीं मेरा प्रस्ताव पास हुआ तो फिर सूरजपुर को मेरे को बुलाए, इसके बाद मिला है।
ये जो तकलीफ है आपको शुरू से है या फिर बाद में ऐसा कुछ?
वैसे तो बचपना से है, लेकिन जन्म के बाद का है।
आप क्या करते हैं, कैसे करते हैं अपना जो जीविका है?
छोटी सी अपनी मतलब जो मेरे को पेंशन मिलती है उसी में से मैं छोटा सा दुकान रखा हूँ, उसी में से उधर इधर करके मेरे जीवन पार्जन के लिए।
जो पेंशन के पैसे हैं उससे जीविका पार्जन के लिए संघर्ष करते हैं। इस कंडीशन में देखिए, ई रिक्शा में एक दिव्यांग हैं और जो जो चल नहीं सकते और चलने में काफ़ी दिक्कतें हो रही थी, तो सर, सर, सरकार ने कम से कम सुना कि आपको ये ई रिक्शा इलेक्ट्रॉनिक है ना। गांव गली का क्या विकास की स्थिति है?
विकास तो देखिए रहे हैं, यहाँ का हाल बेहाल जो सड़क है, और भाई जो यहाँ के जो भी बता रहे हैं सज, सज्जन लोग कि यहाँ पढ़ाई में गुरुजी का कमी हो रहे हैं मिडिल स्कूल में।
आगे बढ़ते हैं, राजकुमार जी आपसे थोड़ा सा फिर से बात करेंगे, चूंकि गोंडवाना गणतंत्र पार्टी के आप संभागीय सचिव हैं। अगर इस बूथ से भेड़िया ग्राम पंचायत से अगर जीत मिलते हैं तो गोंडवाना पार्टी को मिलती है, तो क्या लगता है 2023 में गोंडवाना फिर से जीतेगी कि अब गोंडवाना के जो चाहने वाले हैं वो थोड़ा सा इधर उधर हो रहे हैं?
नहीं, अभी ना गोंडवाना गणतंत्र पार्टी प्रतापपुर विधानसभा में सर बहुत जोर तोड़ से काम कर रही है, घर घर में जाकर के अपनी बहुमत बना रही है और ये तय है कि 2023 में अपना यहाँ का विधानसभा से।
गोंडवाना जो गणतंत्र पार्टी है उसमें 2023 के विधायक कौन होंगे?
सर इसमें अभी तो पूरी तरह से क्योंकि चयनित नहीं की जाती है, क्योंकि अभी तो रोक दी जाती है, है ना, जब समय आएगा तो उसको पुनः फिर।
आप, आपका भी तो इरादा नहीं है?
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, संगठन लड़ेगी।
नहीं, बोल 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 दीजिए, बोल।
कहावत है कि गोंडवाना गणतंत्र पार्टी में संगठन चुनाव लड़ती है, कोई किसी व्यक्ति को नहीं लड़ा।
नहीं, लेकिन किसी ना किसी को तो कैंडिडेट उतारेगी ना।
अभी अभी तय नहीं हुआ है सर, अभी पहले हम लोग का पूर्व नहीं, ऐसा नहीं है।
आपके भी मन है लड़ने के लिए?
पूर्व हम लोग का जो है कि आशा पोया थे और हो सकता है अगर संगठन चाह जाए तो उन्हीं को भी मिल सकता है।
लेकिन अब संगठन चाह रही है आशा पोया जी को।
संगठन चाह रही है और लोग भी चाह रहे हैं।
अच्छा, आशा अभी भी आशा पोया बनी हुई है।
आशा है तब तो भाई विश्वास है।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम है राम बसावन जगते।
जगते जी, क्या करते हैं आप?
जी जी, मैं तो अभी वर्तमान में ग्राम सभा के अध्यक्ष हूँ।
ग्राम सभा के अध्यक्ष हैं, तो आपकी दायित्व तो क्या है, क्या करते हैं आप?
मैं तो खाली विकास के बारे में मतलब कि जनता लोगों की बात करता हूँ कि हमारे यहाँ ग्राम पंचायत के अंदर मतलब विकास होना चाहिए, अच्छे विकास होना चाहिए, शिक्षा में विकास होना चाहिए। <clears throat> और क्या है, हमारे गांव में अच्छी रोड बने और जनता लोगों के हित में मतलब काम होना चाहिए, जनता को रोजगार मिलना चाहिए। मैं इस ढंग के बात करते रहता हूँ सर।
ये तो आप बात करते हैं कि विकास होना चाहिए, सड़कें बननी चाहिए, लोगों को सुविधाएं मिलनी चाहिए, लेकिन मैं पूछना चाहता हूँ <laughs> जगते जी, ये जो 4 साल अभी वर्तमान सरकार कांग्रेस की सरकार को हो गई है दिसंबर में, 4 सालों में कांग्रेस की सरकार ने यहाँ कितना विकास किया और कितना काम किया इस ग्राम पंचायत?
इस ग्राम पंचायत के अंदर मतलब एक भी मतलब कि विकास नहीं हुआ है। देखिए क्यों विकास नहीं हुआ है, यहाँ पता नहीं चलता कि यहाँ यहाँ के मुखिया लोग विकास नहीं करना चाहते हैं कि कैसे नहीं करना चाहते हैं। हमारे गांव के मजदूर लोग मतलब बाहर जाते हैं काम करने के लिए,
अच्छा, यहाँ काम, यहाँ काम नहीं मिलता।
यहाँ हाँ, हाँ बिल्कुल नहीं मिलता, मिल रहा है काम। हमारे कम से कम डेढ़ सौ दो सौ हमारे जनता मतलब जाते हैं नमादा की।
यहाँ के, यहाँ के विधायक कौन है आपको मालूम है?
जी जी, हमारे <laughs> डॉक्टर प्रेम साहब
जी कौन है? अच्छा, प्रेम साय जी वर्तमान में शिक्षा मंत्री हैं और इस विधानसभा क्षेत्र के विधायक हैं। आपके भेड़िया ग्राम पंचायत में आकर के आप लोगों से कभी उन्होंने मिला, आप लोगों का हालचाल जाना?
कभी नहीं मिले हैं, कभी नहीं मिले हैं हम लोग से, मतलब जब तक यहाँ जीत के गए हैं तो कभी नहीं मिलते हैं ना, ये मतलब कि यहाँ देखभाल नहीं कर रहे हैं क्या।
पढ़ लिख जाएंगे तो नौकरी भी नहीं लगा है, बारहवीं पढ़ पढ़ के, कॉलेज पढ़ पढ़ के।
हाँ जी।
अच्छा अच्छा, हाँ, आप, आप, आप बोल रहे थे कभी नहीं।
नहीं नहीं सुनिए ना, तो प्रेमशाली इसको हम देखा कि बार बार जीता, जरूर जीता, पर पढ़ने लिखने गरीब का बेटा जो जरूर जरूर पढ़ते हैं, पढ़ने पढ़ने लिखने लायक बारहवीं करके कॉलेज करके जब नांगर जोतना पड़ता है, कोई नौकरी का कोई संभव नहीं, जो कि लग रहा था तो देखो कि दूसरे कोई को बेच दिया नौकरी।
हाँ,
मेरा बेटा को लग रहा था पुलिस में, जो कि डिवीजन ने बेच दिया, हम्म निकल के बेच दिया।
अच्छा, नहीं लगा।
कौन बेचा है मैं इसको बता दूंगा, टीएस ने बेच दिया, जबकि मेरा बेटा को लग गया था नौकरी पूरा जो कि था।
अच्छा, तो टीएस बाबा पर आरोप क्यों लगा रहे हैं?
हाँ नहीं नहीं तो हम कैसे करें, तो उनका सत्ता था, अब कैसे बेच दिया कैसे करनी, तो हमको एक डेढ़ लाख रुपए मांग रहे तो हम नहीं देते। हम्म
अच्छा, तो 1-1.5 लाख रुपए से नौकरी खरीद ले रहे हैं,
तो खरीद तो लेवे किए, तब तो हम भी मांगा है। जब पुलिस वाले जो कि सबको तानूर मतलब सबका तीन जो कि कागज आ चुका था, है तो उसमें जो कि कैसे मतलब कि ज्वाइनिंग होने में कैसे नहीं हुआ,
ये आरोप लगा रहे हैं बाबा जी के ऊपर। आपका क्या नाम है दादा?
हमारा राम अवतार है बाबा।
अच्छा, राम अवतार। दादा आप क्या, क्या करते हैं आप?
किसानी करते हैं बाबा, क्या करते हैं?
पेंशन मिलता है आपको?
नहीं, पेंशन तो नहीं मिलता है बाबा, रुक गए है
क्या उम्र हो गया? क्या उम्र है आपका?
भाई, पता नहीं हम लोग का उम्र है, हम लोग नहीं जानते।
60 साल से तो ऊपर ही लग रहे हैं आप, जैसा आप दिख रहे हैं।
हाँ, दिख रहे हैं बाबा।
तो दादाजी को पेंशन पहले मिलता था, अब नहीं मिलता है?
अब नहीं मिलता है, मिलता था।
पहले मिलता था, अब नहीं मिलने का क्या वजह है?
ये सरपंच नहीं दिया है ना, वो लिख पढ़ के कहीं ना भाई, नहीं तो उतना दिन अब सरपंच दिया था ना, अब हट गया है ना।
तो अब हट गया। अब आपको कितने कितने दिनों से नहीं मिल रहा है पेंशन दादा आपको?
वो चार पाँच महीना हो गया सर बाबा।
तैं तो काफी पुराना बहुत बुजुर्ग हस, है ना, और बहुत दिन दुनिया ला देखे हस। मैं जानना चाहता हूँ, अभी जो सरकार 4 साल में कांग्रेस कर है, भूपेश बघेल मुख्यमंत्री हैं, पता है ना कौन है मुख्यमंत्री?
हम्म हम्म हाँ हाँ, नहीं है पता, लेकिन तो भाई थोड़ा सा आवाज में हाँ हो जाता है
<laughs> अच्छा मालूम है। हाँ, तो ये जो 4 साल में यहाँ सरकार कितना मदद करी से, कितना काम करी से?
भाई। अब बहुत करल है भगवान, कैसे बहुत करल है,
हैं? बहुत करला। का का काम करी से?
मैंने ये बता पा हूँ बाबा, लेकिन कर ला भाई काम।
काम करला। तो वोट का के देथा? गोंडवाना गणतंत्र ला देथा कि कांग्रेस ला देथा कि बीजेपी ला?
अभी नहीं पता नहीं है बाबा।
<laughs> ये ला नहीं बताता। <laughs> बहुत बहुत चालू है दादाजी, बताना नहीं चाह रहे हैं कि किसको वोट दिए। क्या नाम है आपका? जी आपका नाम?
हमारा सत्यनारायण सिंह आयाम है सर।
सत्यनारायण। क्या करते हैं सत्यनारायण जी?
बस गोंडवाना विद्यालय का शिक्षक हूँ।
अच्छा, गोंडवाना विद्यालय के शिक्षक हैं। गोंडवाना विद्यालय में गोंडवाना का कुछ एजेंडा तो नहीं चलता है विद्यालय के भीतर?
नहीं, नहीं चलता है सर।
क्या चलाते हैं फिर आप?
उसमें क्या है कि अभी वर्तमान जो शिक्षा पद्धति है सर, ठीक है, दयनीय स्थिति देखा जा रहा है।
हम्म, हम्म,
ये देखा जा रहा है कि पहली से आठवीं तक वो दाल भात चूर गया, हमारा पढ़ाई पुर गया। ये सिस्टम सरकार ने निकाली है, ठीक है।
अच्छा। अच्छा अच्छा।
इससे क्या है कि दयनीय स्थिति हमारे बच्चों की हो रही है।
हम्म,
उसी को देख करके जो जिनका आज हम लोग प्रतिमा को स्थापित करके जन्म दिवस मना रहे हैं, ये पेनवासी दादा हीरा सिंह मरकाम ने एक गोंडवाना विद्यालय की स्थापना किया है कि हमारे समाज के बच्चों को ऐसी शिक्षा की ज़रूरत है जो कि अपने परिवार को सुव्यवस्थित संचालित कर सके।
को शिक्षा बांटने का काम करते हैं। आप बताइए कि 4 साल जो हो गए यहाँ छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार, भूपेश बघेल की सरकार को, 4 सालों में विकास कैसे हुए हैं भेड़िया में? एज ए शिक्षक चूंकि आप चारों तरफ नजर गड़ाते होंगे, देखते होंगे, समझते होंगे, उसके आधार पर यहाँ के विकास को कितना प्रतिशत देना चाहेंगे वर्तमान सरकार के 4 साल के बाद?
जी, अब विकास की बात अगर कहा जाए सर, तो विकास की दृष्टि में अगर देखा जाए तो कम से कम 100 में 25% ही हुआ है।
एक चीज़ मुझे बताइए, जैसे यहाँ पर चाहे बीजेपी हो या कांग्रेस हो, परिवर्तन की मांग कर रहे हैं कि विधायकों की परिवर्तन होनी चाहिए।
जी जी।
यहाँ भी भेड़िया में भी वही हाल है, वो चाहते हैं कि चाह रहे हैं कि जो चल रहा है वो चलता रहे,
नहीं, परिवर्तन तो होना चाहिए, और परिवर्तन अगर नहीं होता है तो जैसा है वैसा है, लेकिन जैसा विधायक हैं वो सुचारू रूप से अगर कार्य करें तो हम नहीं चाहते हैं कि परिवर्तन हो।
लेकिन ये काम नहीं कर रहे हैं।
नहीं।
ये आपका ग्राम पंचायत भेड़िया के इस सरजमी पर और इस प्राथमिक शाला और माध्यमिक शाला के इस पावन धरा पर हम मौजूद थे, जहां पर गोंडवाना गणतंत्र के चाहने वाले लोग आज उनके कर्ता धर्ता मरकाम जी, हाँ मरकाम जी की स्मृति में खूब मकर संक्रांति के इस उपलक्ष्य पे नृत्य चल रहा था, आदिवासी नृत्य देखने को मिला, झूम रहे थे, गा रहे थे और हमने कुछ राजनीतिक मुद्दों पर भी बात किया और यहाँ के विकास के बारे में बात किया और तमाम लोगों से चर्चाएं हुई। ये वीडियो एक सिलसिला अब चलेगा 4 सालों के विकास में, राजनीतिक मुद्दों पर और गांव के विकास पर हम बात आगे बढ़ाते रहेंगे। बहरहाल भेड़िया ग्राम पंचायत की इस धरती से ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगेगा तो लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा ताकि आपके अपनों तक भी ये वीडियो पहुंच सके और वो भी देख सकें। अगर DD YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो कर लीजिए। इसी तरीके से हर गांव हर गलियों से अब आपको ये सिलसिलेवार तरीके से खबरें देखने को ज़रूर मिलेगा। बहरहाल दिलेश देवांगन को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।